हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों के लिए लेके आया हूं। दोस्तों ये जानकारी है कि जहां पर आपकी वाइफ ने आपके ऊपर केस डाला और केस डालने के बाद आपसे alimony क्लेम करती है, या फिर आपने अपनी तरफ से अपनी वाइफ पर divorce का केस डाला लेकिन उसी केस में वो सेक्शन 24 लगा के मेंटेनेंस क्लेम करती है या फिर परमानेंट alimony क्लेम करती है। तो अब यहाँ पे घबराहट हो जाती है कि भाई केस मैंने डाला था, या फिर अगर वाइफ ने गलत किया या वो खुद से दूसरी जगह पे जाके रहने लगी और खुद से केस डाला और खुद से alimony मांग रही है, इसका मतलब अपनी ही गलती का फायदा उठा रही है और उसकी गलती के लिए उसको लाभ नहीं मिलना चाहिए। तो ये समस्या बहुत सारे लोगों की होती है और इस पर आपको एक रिसेंट जजमेंट मैं बताने वाला हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट, और आखिरी तक अगर आप इसको देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको परमानेंट alimony से कैसे बचना है। इसके अलावा बहुत सारे ग्राउंड divorce के होते हैं, जैसे कि डिसर्शन होता है, क्रूअल्टी होता है, adultry होता है। कई बार एक ग्राउंड पे और कई बार एक से ज़्यादा ग्राउंड पे भी आपको divorce ग्रांट होता है, लेकिन ठीक है divorce तो ग्रांट होता है, हम बात कर रहे हैं मेनली परमानेंट alimony पर। यहाँ पर इस मामले में वाइफ को कुछ भी परमानेंट alimony ग्रांट नहीं की गई और हस्बैंड को divorce मिल गया। तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट जजमेंट ये आपके लिए हो सकता है। आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस प्रकार की जानकारियां निरंतर मैं आपके लिए लाता रहता हूं। और दोस्तों जैसे कि कुछ लोगों को शायद पता है, कुछ को नहीं पता, हमने एक नया चैनल भी शुरू किया है smart life with Sunny Sharma. उस चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको वहां जाना है, सिंपल लिंक पर क्लिक करना है और चैनल को फटाफट Subscribe कर देना है, क्योंकि उद्देश्य यह है कि जब उस चैनल पर थोड़े व्यूज आने लगे तो उस पर भी बहुत ही उम्दा कंटेंट आपके लिए लाया जा सके। आपके सपोर्ट की ज़रूरत है और उम्मीद हमें है कि आप वहां जा करके फटाफट चैनल को Subscribe कर देंगे और चैनल बूस्ट हो जाएगा और उस पर भी कंटेंट आना शुरू हो जाएगा। तो चलिए मैं वेट कर रहा हूँ कितने सब्सक्राइबर आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं इस वीडियो की। यहाँ पर हुआ क्या कि पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का ये मामला है। जो हस्बैंड था उसने अंबाला में एक केस डाला फैमिली कोर्ट में divorce के लिए on the basis of cruelty and adultery. अब 1989 में दोनों की मैरिज हुई थी। हस्बैंड ने इल्जाम लगाया कि भाई जो वाइफ है उसका बिहेवियर बहुत ही रूड है और उसके साथ बहुत ही एग्रेसिव है। इसके अलावा उसने बताया कि वो उसकी इंसल्ट भी करती है, उसको एम्बेरस फील कराती है बात बात पर, और साथ ही जो नेबर है नेबर के साथ में उसका रिलेशनशिप भी है। तो ये सारे एलिगेशन उसने लगाए। वाइफ ने जब अपना रिप्लाई फाइल किया तो उसने सारे एलिगेशन को डिनाई कर दिया। खैर पूरे मामले को देखते हुए अंबाला फैमिली कोर्ट ने इस मामले में हस्बैंड के फेवर में divorce की डिक्री ग्रांट कर दी, जिसके लिए Punjab and Haryana high court में वाइफ ने एक अपील फाइल करी। अब इस अपील में मीडिएशन पे फाइल को डाला गया, लेकिन दोनों पार्टी में से कोई भी पार्टी मीडिएशन के लिए अपीयर नहीं हुई। हुआ ये कि मीडिएशन फेल कर दिया गया। इसके बाद ये देखा गया कि जो वाइफ थी वो अपनी तरफ से किसी भी प्रकार का ऐसा साक्ष्य नहीं लेके आई जिसके आधार पर फैमिली कोर्ट के डिसीजन को पलटा जाए। उसके जो काउंसिल थे वो ऐसा कुछ भी एविडेंस देने में समर्थ नहीं रहे। तो फिर ऐसे में जो कोर्ट थी, कोर्ट ने यहाँ पर पहले तो हस्बैंड को divorce की डिग्री ग्रांट कर दी और उसके बाद ये कहा कि भाई इसमें हमने इंक्वायरी कराई और इंक्वायरी से पता चलता है कि जो वाइफ है वो adultry में ही रह रही थी और सेक्शन 125 फोर के अंतर्गत क्लियर है कि ऐसी वाइफ जो कि adultry में रह रही है वो किसी भी प्रकार के मेंटेनेंस के अधिकारिणी नहीं होगी, या जो खुद से छोड़ करके जाकर के दूसरी जगह पर रहती है वो भी मेंटेनेंस के अधिकारिणी नहीं होगी, या फिर अगर आप म्यूचुअल कंसेंट से अलग रह रहे हैं तो भी वो मेंटेनेंस के अधिकारिणी नहीं होगी। तो यहाँ पर Punjab and Haryana high court ने किसी भी प्रकार की परमानेंट alimony देने से इनकार कर दिया और जो वाइफ की अपील थी उसको डिसमिस कर दिया, मतलब कि जो हस्बैंड था उसको divorce मिल गया विदाउट एनी alimony. तो दोस्तों ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है यदि आपका भी मामला क्रुएल्टी और adultry के बेस पे चल रहा है। और दोस्तों इस पूरी जानकारी का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं और परिस्थितियां सेम होने पर अपने मामले में यूज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and take care.